दोस्तो आपने लियोपर्ट जानवर तो देखा ही होगा। ये बड़ी बिल्ली की परजातियों में से एक जानवर है। इनका बज़न लगभग 56 से 113 किलो तक होता है। जबकि में लियोपर्ट का 130 किलो तक हो सकता है। और ये अपने शिकार के पीछे 80 किलोमेटर प्रतिगं चल्टे की स्पीट से दोड़ सकते हैं। वैसे इनकी लाइफ जंगल में 10-12 साल ही होती है पर ये जूमें रखने पर और देखबाल करने पर 20 साल तक जी सकते हैं। ये वेहद शातिर और शर्मीले सौभाब के जानवर होते हैं। ये अधिकतर रात में ही शिकार करते हैं। पर जब भी ये शिकार करते हैं तो शिकार चाहे कितना भी भारी क्योंना हो। उसे मारने के बाद ये गर्दन पकड़ कर नसदीक के पेड़ पर चड़ जाते हैं और फिर अराम से बैट कर वहां खाते हैं। आइए दिखाते हैं आपको वो पल जब ये अपने भारी भरकम को लेकर पेड़ पर चड़ जाते हैं। हमारी ये क्लिप माला माला गेम रिजर्व की है जो साउथ एफरिका में इस्थित है। यहां आप देख सकते हैं कि दो तेंदुए पेड़ पर ही बैटकर एक इंपाला को खाने में लगे हुए हैं। ये दोनों आपस में शिकार के लिए छीना जप्ती कर रहे हैं और इस छीना जप्ती में दोनों तेंदुए गिरते गिरते जस्ट बची हैं। कैमरामेन बताते हैं कि ये दोनों एक ही मादा तेंदुए से जन्मे दो भाई हैं। ये दोनों भाई अक्सर दूसरे मादा तेंदुए से या बोढ़े तेंदुए से उनका शिकार छीन कर खाते हैं और ये अक्सर एक दूसरे से भी खाना छीन कर खाते रहते हैं। पर आज इनको देखकर ऐसा लग रहा है कि पहला तेंदुआ अपना खाना दूसरे के साथ शेयर नहीं करना चाहता और दूसरा तेंदुआ भी शायद समझ चुका है कि अब उसे खाने के लिए कुछ नहीं मिलने वाला है। शायद इसलिए वो पीछे हड गया है। बिचारा दूसरा तेंदुआ चुप-चाप दूर से ही सब कुछ देख रहा है। जबकि पहला तेंदुआ इंपाला की हड्डियों तक को चबा चबा कर खा रहा है। तेंदुआ के मजबूत दांतों के लिए इंपाला की हड्डियों को चबाना बहादासान है और जब जंगल में बड़ी मुश्किल से खाना मिले तो मास और हड्डियां दोनों को ही खाने में भलाई है। तेंदुआ एक बार जितना खा सकता था उतना खाने के बाद बचे हुए इंपाला के शरीर को पास में ही रखकर आराम करने लगता है। इस क्लिक के जरीए आप 130 किलो के तेंदुए की ताकत का अंदाजा लगा सकती हैं। आपको बता दें कि एक आम जेबरा का बजन लगबक 350 से 450 किलो के बीच होता है। तेंदुए ने एक जेबरा का शिकार किया है जिसका बजन तेंदुए की बजन से लगबक 4 गुना ज्यादा है। कमाल की बाद तो ये है कि अपने से चार गुना भारी जेबरा को भी ये अपने मुह में दबा कर सीधे पेड़ पर 20 फीट उचाई पर ले जाकर रख देता है लाकि बाद में इसकी दाबत उड़ा सके इसके बाद इसे फिर भूख लगती है तो ये उस जेबरा को अपने मुह में दवा कर पेड़ पर ही थोड़ा नीचे ले आता है और बैट कर उसकी बोड़ी को खाने लगता है कमाल है तेंदुए की ताकत खैर आगे बढ़ते हैं कमाल की बाद तो ये है कि ये जान बूचकर अपने शिकार को इस सीधे पेड़ पर चड़ाने के लिए लाया है अच्छा खासा इंसान भी इस पेड़ पर सीधे चड़ने से पहले दस बार सोचेगा मगर ये आराम से इसे लेकर पेड़ पर चड़ जाता है हमारे अगली क्लिप सावी सेंड्स गेम रिजर्ब की है ये साउथ एफरीका का एक नेशनल पार्क है ये पार्क लिए फेमस है ये पार्क क्रूगर नेशनल पार्क से बिल्कुल सटा हुआ है इस पाक में अक्सर टूरिस्ट घुमने आया करते हैं और हमारी ये क्लिप टूरिस्ट के एक गुरूप ने हैं रिकॉर्ड भी की है इस क्लिप में दो पेड आमने सामने हैं एक पेड पर तेंदुआ है तो दूसरे पेड पर एक छोटा सा बंदर का बच्चा है बेचारा बंदर का बच्चा शेतानी करने के लिए बार बार आवाज निकाल कर तेंदुए को चिड़ा रहा होता है तब ही तेंदुआ पेड से उतर कर बंदर वाले पेड पर चड़ जाता है आप देख सकते हैं कि बंदर कूद कर दूसरे पेड़ पर चला जाता है और लगतार तेंदुए को चिडाता रहता है पर शायद इस बेचारे बंदर को तेंदुए की ताकत का अंदाजा नहीं होता तेंदुवा कुछ देर तक तो दूसरे पेड़ पर ही रुका रहता है और फिर अचानक से कूद कर बंदर बाले पेड़ पर चड़ जाता है पर इस बार उसकी कोशिश नाकाम हो जाती है और वो तेंदुए का शिकार हो जाता है आखिरकार हम कह सकते हैं कि तेंदूए को चिड़ाने का भुक्तान बंदर को अपनी जान गबाकर करना पड़ा दोस्तों इससे हमें ये सबक लेना चाहिए कि दूसरों को चिड़ाने से पहले अपनी और सामने बाले की ताकत का अंदाजा जरूर लगा लेना चाहिए दोस्तो इसी के साथ हमारी आज की वीडियो खत्म होती है वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कॉमेंट करें और चैनल को सब्स्ट्राइब करें ना भूलें